नमस्कार, आप देख रहे हैं लंच ब्रेक, आपके साथ हूं मैं नेहा बाथम। RSS के प्रमुख Mohan Bhagwat ने भारत में हिंदू राष्ट्र और अन्य धर्मों को लेकर चली आ रही बहस पर एक बड़ी बात कही है। आपको बता दें, भागवत ने कहा है कि भारत के मूल स्वभाव में किसी को अपनी पूजा पद्धति बदलने के लिए मजबूर नहीं किया जाता और इस स्वभाव को हिंदुत्व कहते हैं। RSS प्रमुख ने भक्ति रस के कवि रसखान से लेकर ब्रिटिश लेखक पॉल ब्रन्टन और छत्रपति शिवाजी की सेना में मुसलमान सैनिकों का उदाहरण देकर यह कहा कि किसी को अपना धर्म परिवर्तन यहां नहीं करना पड़ा है। Mohan Bhagwat से सवाल यह किया गया था कि राम मंदिर का आदर्श देखकर हिंदू धर्म के अंतर्गत आने वाले सभी संप्रदाय व पंथ एकजुट हो सकते हैं और समाज भी बलशाली हो सकता है, लेकिन हमारे देश में मुस्लिम और ईसाई मत को मानने वाले भी हैं, उनको हमारी विचारधारा में लाने के लिए क्या प्रयास करना चाहिए, ये सवाल उनसे किया गया था। तो आप भी इस सवाल पर Mohan Bhagwat का पूरा जवाब सुनिए, इसमें कई महत्वपूर्ण बातें और संकेत शामिल हैं।
लाना क्या है, इससे अलग जाना नहीं है, इतना ही करना पड़ेगा। रसखान का नाम आपने सुना है ना, वो मुसलमान थे, उन्होंने इस्लाम छोड़ा नहीं था, लेकिन कितना सुंदर काव्य उनका कृष्ण पर है। शेख मोहम्मद थे, विट्ठल के भक्त थे। और ये कोई पुरानी बात नहीं, हमारे यहाँ रामकृष्ण परमहंस ने इस्लाम ईसाइयत सहित सभी संप्रदायों को उपासना प्रत्यक्ष करके कहा कि सब लोग एक ही जगह पहुंचते हैं, जतो मत तो पथ। रमन महर्षि ने पॉल ब्रन्टन को जब उसने कहा कि मुझे लगता है मैं हिंदू बन जाऊं, तो कहा नहीं, तुम ईसाई जन्मे हो, तुम अच्छे ईसाई बनो तो तुमको भी वही फल मिलेगा जो एक हिंदू को अच्छा हिंदू बनने का होता है। हिंदू इसको रिलीजन के अर्थ में उन्होंने उपयोग किया, वास्तव में वो है नहीं, लेकिन पॉल ब्रन्टन को समझना था तो यही कहना था। तो ये हमारे यहाँ सदा हुआ है, समय समय पर कट्टरपंथी लोग इनको अलग ले जाने का प्रयास करते हैं। उस प्रयास को शिवाजी महाराज ने रोका तो उनके नौसेना में मुसलमान भी थे, सिद्धी भी थे। राणा प्रताप की सेना में अकबर के खिलाफ जब लड़े हल्दी घाटी तो थे ना मुसलमान।
बहुत सारे लोग थे और हाँ, इतिहास के हर मोड़ पर सब लोग साथ खड़े। जब ये होता है कि भारत भक्ति जागती है, भारत के संस्कृति की भक्ति जागती है, भारत के पूर्वज परंपरा का गौरव जागता है, तब ये सारे भेद तिरोहित हो जाते हैं, लोग इकट्ठा आते हैं। ये जिनके स्वार्थ पर आघात करता है वो लोग बार-बार अलगाव और कट्टरता फैलाने का प्रयास करते हैं। वास्तव में हमारा एकमात्र देश है कि जहां पर सबके सब बहुत दिनों से साथ रह रहे हैं। सबसे अधिक सुखी किस देश के मुसलमान हैं? भारत के मुसलमान। दुनिया में कोई देश है कि जहां उस देश के वासियों की सत्ता में दूसरा संप्रदाय रहा जो उस देश का नहीं है और वो अभी तक चल रहा है? ऐसा कोई नहीं है। हमारा है मुसलमान इस्लाम के आक्रमण के थोड़ा पहले कुछ आए, आक्रमण के साथ जोर से आए, बहुत सारा खून खराबा और लड़ाई का इतिहास, वैर का इतिहास है, फिर भी हमारे यहाँ मुसलमान है, हमारे यहाँ ईसाई है, तो उनका क्या बुरा हो रहा है? उनको तो अधिकार मिलते हैं, संविधान था, पाकिस्तान ने नहीं दिए। हिंदुस्तान उस समय जो वातावरण था उसमें हिंदुस्तान कहता कि देखो भाई, ये मुसलमानों के लिए पाकिस्तान बना है, अब यहाँ हिंदू का चलेगा और किसी का नहीं चलेगा। लेकिन हमारे संविधान ने ऐसा नहीं किया। हमारे संविधान में सब लोग थे। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर जो मानते थे कि ये पॉपुलेशन ट्रांसफर होना चाहिए, उन्होंने भी यहाँ मुसलमान रहेंगे तो उनको ट्रांसफर करना पड़े ऐसा संविधान नहीं बनाया, उनके लिए कुछ जगह बनाई। यह हमारे देश का स्वभाव है। इस स्वभाव को हिंदू कहते हैं। पूजा हम किसकी करते हैं इसका और हिंदू का वैसे संबंध नहीं है। धर्म जो है वो जोड़ने वाला, ऊपर उठाने वाला, समाज की धारणा करने वाला, भौतिक और आध्यात्मिक दोनों प्रकार के सुख जिसका आचरण करने से मिल सकते हैं, ऐसा है। अर्थ और काम इसका नियमन करके पूरे समाज को ठीक चलाने वाला वो है। तो पूजा आपकी कोई भी हो, राष्ट्रीयता तो पूजा से संबंधित नहीं है। जब पहले पहले पाकिस्तान की बात चली थी तो उस समय मदनी साहब थे जमायत इस्लामी के चीफ, उनकी पुस्तक है, उसमें उन्होंने लिखा है कि ये कौम का और रिलीजन का कोई संबंध नहीं। जो लोग कह रहे हैं कि हम मुसलमान हैं इसलिए हिंदुस्तान के नहीं है, वो गलत है।
तो बीच बीच में कट्टरता फैलती है तो उसके हवा में भटकना नहीं, इतना करना पड़ेगा। और उसके लिए हम राष्ट्र है, एक राष्ट्र है, उस समय से चलते आए हुए राष्ट्र है, हम हिंदू राष्ट्र है। कुछ बदलना नहीं पड़ता, बुराइयां छोड़नी पड़ती, संकुचितता छोड़नी पड़ती, तो ये संभव है। और इसको मानने वाले हमको तो मिलते हैं, मुसलमान और ईसाई भी, अच्छे अच्छे मुसलमान ईसाई मिलते हैं, पढ़े लिखे मिलते हैं, उच्च पदस्थ मिलते हैं, प्रभावी मिलते हैं।
इसी के साथ रुकना होगा एक छोटे से ब्रेक के लिए। फौरन होंगे हाजिर कुछ और खबरों के साथ, देखते रहिए Aaj Tak.